नर्शिंग आफिसर्स वेल्कम टू आरेंसे नर्शिंग अकेडमी तुम्हें आपके लिए न्यू अपडेट्स लेके आया हूं अभी आपने देखा होगा अभी पोपाल की न्यू एक्सेंडेड पोस्ट आई है जो नोर्शेटेंस में कंबाइन होने वाली है तो अपन इसके क्या होने वाला है कितने पोस्ट होने वाली है और मेल कंड़ेट के लिए कितने होने वाली है और फिर मेल कंड़ेट के लिए लास्ट अब पर्जेंट टाइम में कितने वेकेंसियों टोटल पोस्ट होने वाली है तो अपन फिरले इस्टिस करने सबसे पहले आपने देखा ह थी 3803 टोटल यह पोस्ट थी उस टाइम जब एम्स ने टोटल ओफिसल नॉटिस निकाला उस टाइम और एम्स की देन उसके बाद में जो एम्स की आई वेकेंसी उसके बाद में उसने एम्स तलेंगा न एन बिलासपूर इन दोनों ने भी इस वेकेंसी के अंदर कोंट्रिबूट किया डेट्स ओजो वेकेंसी थी वो तलेंगा ने की थी और एम्स बिलासपूर की थी वो 100 पोस्ट एम्स बिलासपूर की थी उसके बाद में आज ही हाली में एम्स पोपाल ने नॉटिफिशन निकाला उसमें नॉसेट के अंदर 126 पोस्ट का एं एटी ट्वैंटी रिज्व के बाद में तो खुशी की बात हैं पर दुख की बात में भी है कि पोस्ट इंक्रिमेंट हुआ कुछ पोस्ट का तो जैसे एम्स दली ने निकाली उस टाइम आप देख सेते वन थ्री एट-जिरो-थी पोस्ट थी उसके बाद में एम्स देल पोपाल ने 126 पोस्ट निकाली अभी आप्थर रिजर्वेशन्स 80-20 रेशियो उसके बाद में फिमेल जो केंडेट हैं उनके खाते में आ रही हैं 3345 वेकेंसी आ रही हैं और मेल केंडेट के लिए एप्रॉक्स 835 वेकेंसी पोस्टेज आ रही हैं 20 परसें रेशियो निकाल के बाद तो मेल केंडेट के लिए होने वाली हैं 835 वेकेंसी पोस्ट है और फिमेल केंडेट के लिए होने वाली है 3344 पोस्ट होने वाली है तैन एक इंपोर्टन न्यूस आज एम्स देली का जो एड्मिट काड है वो आने की संभावना है तो आप ऑफिसल साइट पर विज ठीक है दोस्तों तो चैनल को लाइक करें शेद करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें थेंक्यू बैंस